हेलो दोस्तों, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। हम आपके सामने PreviousYear Questions लेकर आए हैं जो कि जनरल नॉलेज के हैं। वीडियो अच्छी लगे तो सभी लोग लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बिटकॉइन क्या है? ऑप्शन ए है हमारा डेटा संग्रहित करने की एक डिवाइस, डेटा मापने की एक इकाई, चिप्स के बोर्ड में एक नियम, डिजिटल मुद्रा का एक रूप। तो बिटकॉइन आपकी क्या है? डिजिटल मुद्रा का एक रूप है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश किस कढ़ाई शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है? सोजनी, रबारी, चिकनकारी, कांथा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। उत्तर प्रदेश में कौन सी कढ़ाई होती है? चिकनकारी। लखनऊ के उत्तर प्रदेश में मशहूर है ये। बीएचयू किस शहर में स्थित है? इलाहाबाद, बरेली, लखनऊ, वाराणसी। तो आपका बीएचयू जो है वाराणसी में स्थित है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी इसका फुल फॉर्म है। 1916 ईस्वी में पंडित महामना मदन मोहन मालवीय जी ने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट, रामलीला और रासलीला उत्तर प्रदेश में डैश के उदाहरण हैं। लोक कथाएं हैं, लोक नाटक और लोक नृत्य शैली है, ऐतिहासिक रुचि के स्थान है, नायकों के नाम है। तो रामलीला और रासलीला उत्तर प्रदेश के क्या है? लोक नाटक और लोक नृत्य है। ऑप्शन बी हमारा राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुरादाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? धातु की कलाकृतियों के लिए, कपड़ा कार्य के लिए, सोना के लिए, चर्म उत्पाद के लिए। जो आपका मुरादाबाद है वो धा-, धातु की कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए हमारा राइट है। ये आपका पेपर 2018 का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस नेता को नेताजी कहा जाता था? गोपाल कृष्ण गोखले, सुभाष चंद्र बोस, मोहम्मद अली जिन्ना, महात्मा गांधी। तो नेताजी किसे कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस जी को कहा जाता है। ऑप्शन बी हमारा राइट होगा। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को कहा जाता है। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक नामक एक जो था उसकी स्थापना की थी। तो पूछा जाता है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो किसने किया? सुभाष चंद्र बोस ने किया था। नेक्स्ट।
निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं थे? चंद्रशेखर आजाद, सूर्य सेन, भगत सिंह, गोपाल कृष्ण गोखले। तो गोपाल कृष्ण गोखले जो है ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रांतिकारी नेता नहीं थे। गोपाल कृष्ण गोखले जो है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु हैं। नेक्स्ट, जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध है? बाबर, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। तो जलालुद्दीन मोहम्मद किसका नाम है? अकबर जी का नाम है। अकबर का जन्म 16 अक्टूबर 1542 को हुआ था। अकबर का शासनकाल 1556 से 1605 ईस्वी तक चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खगोलविद बारामिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? बारामिहिर और कवि कालिदास किसके शासनकाल में थे? विक्रमादित्य, बिंबिसार, बिंदुसार, पृथ्वीराज चौहान। तो खगोलविद जो है आपके बारामिहिर और कालिदास, ये विक्रमादित्य के शासनकाल में थे। ऑप्शन ए हमारा राइट होगा। और विक्रमादित्य किसे कहा जाता है? चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा जाता है। नेक्स्ट, 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ किया गया? पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा। तो चंपारण जो सत्याग्रह है वो किस राज्य में प्रारंभ हुआ था? यानी चंपारण नामक स्थान कहाँ है आपका? बिहार में है। ऑप्शन सी आपका राइट है। कब? 1917 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजों से आजादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ की वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों, विशेष रूप से कपड़े का उपयोग करेंगे, को डैश आंदोलन कहा गया। तो इसे कौन सा आंदोलन कहा गया था? स्वदेशी आंदोलन कहा गया था। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था? 7 अगस्त 1905 ईस्वी को बंगाल बंगाल विभाजन के विरोध में कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। इसमें जितने अंग्रेजों के द्वारा दिए गए सामानों का बहिष्कार किया गया था। सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो आप सभी को पता होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आपका सिपाही विद्रोह हुआ था। ऑप्शन बी आपका राइट होगा। नेक्स्ट, विश्व में सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान कौन सा है? थार, सहारा, गोबी, मोजाबे। तो विश्व का पूछा है तो विश्व का आपका सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल है या सहारा रेगिस्तान है।
आपका जो थार मरुस्थल है वो भारत पाकिस्तान में स्थित है। गोबी मरुस्थल मंगोलिया चीन में है। मोजावे दक्षिण कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट, पृथ्वी का कठोर बाहरी हिस्सा जिसमें क्रस्ट और बाह्यतम मेटल शामिल है उसे क्या कहा जाता है? जैव मंडल, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल। तो उसे स्थल मंडल कहा जाता है, लिथोस्फेयर। नेक्स्ट, काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नंदा देवी, केटू, नागा पर्वत, नंगा पर्वत, माउंट एवरेस्ट। तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी आपकी केटू है, ऑप्शन बी राइट है। केटू की ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर है, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है और विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है आपकी। नेक्स्ट, स्वीडन की राजधानी का क्या नाम है? स्टॉकहोम, बर्न, लग्जमबर्ग, मैड्रिड। तो स्वीडन की राजधानी आपकी स्टॉकहोम है, ऑप्शन ए आपका राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 10, 3, 5, 4। तो 5 वर्ष का होता है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय कृषि बाजार एन ए एम क्या है? एन ए एम का आपको फुल फॉर्म बताना है क्या है। National market for agriculture produce, national department for agricultural produce, national e trading platform for agricultural produce, national committee for agricultural produce. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट होगा, national e trading platform for agricultural produce, N A M आपका यही है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट, समुद्र जल के नीला रंग होने का क्या कारण है? तो समुद्र का जल है वो नीला रंग का हमें दिखाई देता है, उसका क्या कारण है? समुद्र जल में अशुद्ध वस्तुओं द्वारा नीले रंग की रोशनी का अपवर्तन, पानी द्वारा रोशनी का छितराव, पानी द्वारा लाल रंग का अपवर्तन, समुद्री पानी में संपूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, पानी द्वारा रोशनी का चित्र, scattering of light by water. Next question है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मीथेन के उत्सर्जन का स्रोत नहीं है? यानी मीथेन गैस उत्सर्जित नहीं करता है, वो आपको बताना है ऑप्शन कौन सा है। मोटर वाहन, पशुधन, धान के खेत, गन्ने के खेत। तो आप सभी को पता है पशुधन, धान के खेत और गन्ने के खेत में मीथेन गैस निकलती है, मोटर वाहन से मीथेन गैस नहीं निकलती है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट होगा।
मोटर वाहनों से आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है। नेक्स्ट, स्लाइडिंग फ्रिक्शन इज सीमित घर्षण से थोड़ा अधिक, सीमित घर्षण से थोड़ा कम, सीमित घर्षण के समान, सीमित घर्षण से कभी कम और कभी ज्यादा। तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन आपका सीमित घर्षण बल से थोड़ा कम होगा तभी आप स्लाइड करेंगे। तो ऑप्शन बी एक राइट है यहाँ पर, सीमित घर्षण से थोड़ा कम। नेक्स्ट, रक्त स्कंदन विकार किसकी कमी के कारण होता है? कैल्सीफेरॉल, फिलोक्विनोन, पैरिडॉक्सिन, टोकोफेरॉल। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी राइट होगा, फिलोक्विनोन। नेक्स्ट, क्षय रोग से बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा टीका दिया जाता है? क्षय रोग से बचने के लिए आपको बीसीजी का टीका दिया जाता है बच्चों को। ऑप्शन ए आपका राइट है। डीपीटी का टीका जो है डिप्थीरिया के लिए दिया जाता है। काली खांसी एवं टिटनेस रोग से प्रतिरक्षीकरण के लिए दिया जाता है आपका ये डीपीटी का टीका। नेक्स्ट, नारंगी प्रचुर स्रोत है कार्बोहाइड्रेट्स का, वसा का, प्रोटीन का, विटामिन का। तो नारंगी जो है आपका ये विटामिन का प्रचुर स्रोत है। नारंगी में विटामिन की प्रचुर मात्रा होती है, वो भी कौन सी? विटामिन सी, जिसका रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे जाता है? Goldstein, J J Thomson, James Chadwick, Rutherford. तो इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे जाता है? ईटा पर नाच। तो ईटा, ई से इलेक्ट्रॉन, टा से थॉम्सन, यानी थॉम्सन बोल देते हैं बट नाम इनका थॉम्सन है। तो ऑप्शन सी बी आपका राइट होगा, जे जे थॉम्सन। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की। प्रोटॉन की खोज आपसे पूछी तो खोज गोल्डस्टीन ने की है, नामकरण इसका रदरफोर्ड ने दिया, तभी आता है पर। तो पा से प्रोटॉन, रा से रदरफोर्ड, नामकरण रदरफोर्ड ने दिया था। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी, नाच, ना से न्यूट्रॉन, चा से चैडविक, और नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, सोयाबीन में क्या ज्यादा पाया जाता है? सोयाबीन में सबसे ज्यादा आपकी प्रोटीन पाई जाती है, ऑप्शन ए आपका राइट है। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया? Tim Berners Lee, Martin Cooper, R Samuel Tomlinson, Charles Babbage. तो वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू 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 का फुल जो आविष्कार है वो किसने किया है? टिम बर्नर्स ली ने किया। ऑप्शन ए आपका राइट है। जल्लीकट्टू डैश के साथ जुड़ा है। जल्लू जल्लीकट्टू आपका कहाँ होता है? तमिलनाडु में होता है।
तो यहाँ पे ओणम आपका केरल का है, पोंगल आपका तमिलनाडु का, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा पोंगल। नेक्स्ट, जापान में हुंसु नामक द्वीप किसके लिए प्रसिद्ध है? कोयला, लौह अयस्क, तेल, हीरा। तो जापान में जो हुंसु नामक द्वीप है वो आपका तेल के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? स्थायी स्वशासन का पिता आपको बताना है किसे कहा जाता है? Lord Wellesley, Lord Canning, Lord William Bentinck, Lord Ripon. तो लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आपका समाप्ति इसकी कब हुई थी? अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। प्रथम फैक्ट्री एक्ट 1881 का है। प्रथम नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में हुई थी। स्कूली शिक्षा हेतु हंटर कमीशन की नियुक्ति अठारह सौ बयासी में हुई थी। इल्बर्ट बिल विवाद भी आपका 1882 का है। अकाल संहिता की स्थापना भी 1883 ईस्वी में हुई थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट थे आपके, देख लीजिएगा। नेक्स्ट, खजुराहो समूह के प्रसिद्ध स्मारक किस राज्य में स्थित है? तो खजुराहो के मंदिर आपके मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन बी आपका राइट है। दूरदर्शन की स्थापना किस वर्ष की गई? 1939, 1949, 1959, 1969। तो दूरदर्शन की स्थापना आपकी 1959 ईस्वी को की गई है। इसका पहला प्रसारण 15 सितंबर 1959 तथा पहला रंगीन प्रसारण 1982 में किया गया था। बुलंद दरवाजा डैश द्वारा बनवाया गया है। हुमायूं, अकबर, बाबर, औरंगजेब। तो बुलंद दरवाजा आपका बाबर द्वारा बनवाया गया। ऑप्शन बी आपका राइट है। किसके विजय पर बनवाया गया था? तो गुजरात की विजय के फलस्वरूप बनाया गया था 1602 ईस्वी में। कहाँ पर है ये? फतेहपुर सीकरी में है। दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस आपदा में निम्नलिखित में से किस गैस का रिसाव हुआ था? तो आपसे पूछा जाता है भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? 1984 में हुई थी। कौन सी गैस का रिसाव हो गया था? Methyl isocyanate, isochlorate, methyl isophosphate, methyl isopropane. तो मेथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हो गया था। ऑप्शन ए आपका राइट है। नेक्स्ट, भारत में वोट देने की न्यूनतम पात्र का उम्र, उम्र क्या है? तो भारत में वोट देने की न्यूनतम आयु आपकी क्या है? 18 वर्ष है। पहले ये 21 वर्ष थी, फिर इकसठवां संविधान संशोधन द्वारा इसे जो है 18 वर्ष किया गया है। तो आपसे ये पूछा जाता है वोट डा-, डालने की उम्र जो है 18 से, सॉरी, 21 से 18 किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया है? तो इकसठवां संविधान संशोधन 1989 द्वारा किया गया है। आज की वीडियो यहीं तक। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। Thank you.